Hello Friends, मैं आज आपको 2004 की 3 Iron ये एक romantic Korean movie explain करने वाला हूँ इस movie की IMDB rating 8 है और इतनी अच्छी rating ये movie deserve भी करती है एक शादी शुदा औरत के साथ अलग type के affair की एक story है इस movie में जो भी main characters है इनका कोई भी dialogue नहीं है पर cinematography इतनी अच्छी है कि आपको जो भी इन characters को लग रहा है ये बताया जाता है इस movie में जो main characters है ये गभी भी बोलते नहीं पर इनके जो dialogue से है ये उनके emotions से convey हो जाते है बहुती कम dialogue और बहुती अच्छी cinematography इस movie में हमें दिखाई जाती है इस movie में जो भी CNN है इन सब के symbolic milling के साथ मैं आपको इस movie का explain करूँगा तो चलिए शुरू करते है movie start होती है और हमें हमारा main character के दिखाई गया है ये एक बहुती शान सिटी में हमें दिखाई गया है बहुती कम लोग यहा रहते हैं बहुती कम traffic वेगरा होती है यह हमें अलग-अलग door पर जाकर अपने pomplets लगाता हो दिखता है यह hotels के pomplets होते है पूरे neighborhood में गुमता है और एक ने society में आचाता है उसने इस society में pomplets लगाए थे और अब वो हर door को चेक करा है इसका actual में एक plan होता है यह हर चगा जाता है और वहाँ अपने pomplets लगा कराता है जिस घर पे उसने अपने pomplets लगाया है उसका owner अगर उस घर में होगा तो वो यह निकाल कर रख देगा अगर यह pomplets नहीं निकला होगा इसका मतलब यह घर पर कोई नहीं है घर का owner कई बाहर गया है केको फिर यह पता चलता है तो वो घर में घुश जाता है हमें आप यही दिखता है वो एक building में आ चुका होता है वहाँ फिर डोर देखता है जहाँ पर उसका pomplets अभी ठीटका हुआ होता है फिर वो डोर open कर लेता है उसके पास टोर open करने के लिए बहुत सारे tools विगरा भी होता है घर में अंदर जाता है तो एक phone machine भी check करता है वहाँ पर message होता है कि हम family vacation बाहर गये है यह घर की family का message होता है यह घर में हमें shower लेते वह दिखता है वहाँ खाना बगाता है वहाँ बहुत सारे चीज़े करता है और अगर इस घर में कुछ टूटा फुटा होगा तो यह भी repair कर देता है जिस घर में वो जाता है अपने camera के साथ वहाँ एक photo ले लेता है जिस घर में भी वो जाता है उस घर में लोग जिस तरह से रह रहे थे यह जो भी काम वो कर रहे थे यह सब काम वो करता है अब मैं आपको इस character के बारे में और भी बतातू यह एक freeze वोल होता है जहाँ भी से जाना होता है वहाँ वो चला जाता है अलग-अलग शेहरों में घुमता है और यही trick वो करता रहता है जिस घर में कोई लोग नहीं रह रहे उस घर में जाता है उनकी lifestyle जीता है यह वहाँ से कुछ भी चोरी वगरा नहीं करता एक ही life में अलग-अलग चीज़े experience करकर इसे रहना होता है जो गोर वो experience कर चुका है इसके एक memory वो photos में लेता है अब next scene में हमें दिखता है कि जिस घर में के रह रहा था वहाँ की family फिर सी घर आ जाती है इस family में mother, father और son होते है यहाँ mother ज़रा नाराज होती है वो vacation पर जाकर आई है पर फिर भी उसे वो vacation अच्छी नहीं लगी थी इस family जो चोटा बच्चा जोता है वो अपनी खिलोनकी गेन लेकर आता है यह पहले तूट गई थी पर अब के नहीं इसे रिपेर कर दिया है वो अपनी mother पर point करता है उसकी mother frustrated होती है तो के दी की चला दो और यह चला भी देता है यहीं scene खतम हो जाता है next scene में फिर से नया neighborhood में हमें के दीखता है यह बहुत ही अच्छा never road होता है और बहुत ही बड़ा यह घर होता है इस घर में वो आ जाता है घर में आने के बाद देखता है कि यहाँ कोई है या नहीं और वहाँ एक औरत होती है जिस यह पार्ट नहीं कर पाता वो बहुत ही चूप चाप वहाँ बैठी हुई होती है इसके face पर किसी के मारने की निशान भी होती है यह डर कर वहाँ चूप कर एक कोने में बैठी हुई होती है फिर answering machine पर call आता है या इस औरत का husband जोता है वो answering machine पर message पेचता है वो उसे पुछता है क्या तुम अब भी मुझसे नाराज हो उसे हरी गर-गर phone वीकप करने के लिए बोल रहाता है उसे sorry भी कहता है वो कहता है मैंने तुमारे लिए बहुत कुछ किया है फिर भी तुम unsatisfied हो वो गुसा होकर उसे phone वीकप करने के लिए बोलता है यह घर में ही जूपरे लेती है यह फिर से अपना सब जो रूटिन होता है वो करने लग जाता है उस घर में कपड़ेत होता है अगर उस घर में कुछ टुटा-फुटा होगा तो वो रिपेर करता है यह और अब केज जो भी सब कर रहा है यह देख रही होती है पर वो कुछ भी आवाज नहीं करती और सिब आवजर करती रहती है इसका नाम हम क्रीम रखेंगे केज होता है वो घर के काम करकर बहुत ही सैडिसफाइड उसे महसूस होता है कि हमें एक प्लांट को वाटर करते हो दिखता है नेकसे में हमें क्रीम दिखाए गई है और उसके पास एक पेंटिंग होती है और वो भी इसी प्लांट की होती है यह प्लांट क्रीम को रिप्रेजन करता है और के अब उसे वाटर कर रहा है क्रीम पूरी तरह से मुर्जा चुकी है पर अब इसकी लाइफ को वो फिर से जिन्दा करेगा केकी एक खौपी होती है जिसमें वमेशा गोल्फ खेलता है के जो घर होता है इस घर में क्रीम के बहुत सारे फोटोस होते है क्रीम पहले मॉडलिंग करती थी के जब इस घर में एक वेटिंग मशिन पर खड़ा होता है तो एक काम नहीं कर रहे होती क्रीम के लाइफ का बैलन्स रिपेजन करती है जब रात होती है और के सोया हुआ होता है तभी क्रीम दर्वाजा खोलती है कि ये देखकर डर जाता है तो इस फोन पर और एक मैसेज आता है इस मैसेज में उसका पती बोलता है कि अभी गभी फोन पिक अप करो वरना मैं घर आ जाओंगा ये जब फोन चल रहा होता है तो खिक कपड़े बगरा बेहनता है और फिर से नई जगा पर जाने के लिए रेड़ी हो जाता है कि फिर हमें हावे पर दिखा गया है इस औरत के साथ जो भी हो रहा है गलत हो रहा है इसके बारे में सोच रहा होता है थोड़ी देर बाद वो सोचता है और फिर से इसी घर में आ जाता है वो देखता है कि क्रीम शौर में है और वो रो रही है वो फिर उसे चीर अरप करने के लिए थोड़ा सा म्यूजिक लगाता है थोड़ी दिर में क्रीम का हसबन भी वहा जाता है सब दरवाजे खुले होते हैं तो इसकेलिए उसे डाटता है उसे पोचता है, कि तुम फोन क्यों ने answer कर रही थी वो अपने business trip पर कुछ काम नहीं कर पाथा तो इसका भी blame वो क्रीम पर ही करता है क्रीम को बोलता है, कि मैंने तुमें कहा था कि तुम्हें ऐसे कपड़ी नहीं पहनने है उसे क्या पहनना चाहिए, क्या नहीं सामान लेता है और गोल्फ की प्रैक्टिस करने लग जाता है क्रीम का हजबन जब यह देखता है तो वो गुस्ता हो जाता है वो फिर पुलिस को कॉल कर देता है उसे रिपोर्ट कर रहा होता है और फिर वो गार्डन में भी आ जाता है गोल्फ के सब बॉल्स पड़े होते हैं कि अपना निशाना अब बदल लेता है क्रीम के हाजबन पर वो निशाना लगाता है और उसे बहुत बुरी तरह किसे इंजोर कर देता है क्रीम का हाजबन अब क्राउन पे गिर जाता है यह जो घर है इसमें क्रीम के बहुत सारे मॉडलिंग की फोटोज है एक शौट में हमें दिखाए गया है कि के क्रीम के modeling के photo के साथ होता है और और क्रीम में दिख रही होती है इसका मतलब अब जो है वो के free है और क्रीम वैसे पहली थी model की तरह थी वो तब free थी जब वो photos निकाल रहे थी अब वो के को देखकर वैसा ही फिर से फिल करना चाती है इस शॉट से यह उन्होंने रिप्रिजेंट किया था और अब हमें दिखता है कि क्रीम अब के के साथ पाइक पर उसके चली जाती है वो अब उसके हस्बन के साथ ने रहना चाती के का जो भी रूटिन है उस रूटिन में वो घुल में जाती है वो उसके साथ अलग-अलग नेवरोर्ज में जाकर पॉम्पेल चिपका दिये और उसके साथ ही रहती है नेक सिन में हमें दिखता है कि के उसकी गोल की फैक्टिस कर रहाता है वो एक garden में खेल रहा होता है पर वो ball कही जाये ना इसलिए उसने उस ball को बान दिया होता है यह जब वो खेल रहा होता है तो ball के सामने cream आ जाती है के अपनी खेलने की direction चेंज करता है पर उसी direction में फिर से cream आ जाती है के फिर अपना खेलना ही बन कर देता है यह represent करता है कि जो life है जैसे तरह से वो जीता है उसके बीच में अगर क्रीम आगए फिर भी वो violence की तरफ नहीं मुणने वाला अब next 길 में कीद्वर के आ जाते हैं यह जो घर होता है एक फोटोग्राफर का घर होता है यहाँ कृम का फोटोपी होता है जैसे हमने देखा था कि कि अलग अलग घरों में जाकर वहाँ की चीज़े वगर रिपैर करता है यहाँ भी वही वो कर रहा होता है क्रीम जब उसके फो को देखते है वैसी वो नहीं है इसमें बहुत सारे लेयर से वो एक human being है जिस तरह से human beings complicated होते है उसी तरह से वो भी है उसके husband ने उसे कहा था कि मैंने तुम्हारे लिए बहुत कुछ किया है पर फिर भी तुम ऐसा क्यों करती हो इतनी simple सब को चीज़े नहीं होती आदमी के अल यह सब खाना वह उसे दे देता है यहाँ वो उसके लिए बहुत ही care कर रहा है यह हमें दिखता है और फिर से जैसे मैंने आपको बताया था कि क्रीम एक plant को represent करती है उसी plant को के फिर से water कर रहा होता है थोड़ी दर में घर के बाहर photograph की जो girlfriend होती है वो आ जाती है कोई door open नही जाता तो चली भी जाती है पर अब के और क्रीम यहां नहीं रह सकते के जिस तरह से हर घर में फोटर लेता है उसी तरह से फोटर ले रहा होता है पर क्रीम भी इस फोटर में आ जाती है उसके life का अब वो पार्ट बन चुकी है यह scene represent करता है हमें फिर से एक नए घर में वो honeymoon रगया था रात में घर वापस आजाता है वो जब इन दोनों को देखता है केक को बहुत ही मारता है रात में फिर के और क्रीम यह दोना एक bench पर बेटते है क्रीम उसके लिए noodles वाठ लाती है उसे वो अपने हाथों से लाती है थोड़ी धर बाद फिर से के अपनी goal practice करने ल केको ये हैं देखकर बहुत इवाइं रोने लग जाता है यह सेनड रिप्रेजेंट करता है की केको लगता है कि वो साथ कंट्रोल करवा रहा है पर लाइफ में कुछ चीज़े आपके हाथ में नहीं होती कंट्रोल करवाना रात में दोनों फिरसे नए घर पर आ जाते हैं जब सुपह होती है फिरसे अपना रूटीन स्टार्ट करते थे इस बार नया घर वो डूंडते है जब वो बिल्डी में आते है और घर खोलते है तो इसे स्मेल आ रही होती है जब ये चेक करते हैं, तो वहाँ एक आदमी मरा पड़ा हुँ होता है कि यहाँ से निकल जाने वाला होता है, पर क्रिम यही रुखती है यह आदमी अपने मुझे से को खुन आकर मर गया होता है तो यह सब खुन वेगरा है, यह सब साब करते है K. call करकर देखता है इस आदमी के सन को ये call लगता है पर ये कुछ भी नहीं बोलता जब ये दोनों इस घर में खाना खा रहे होते तो थोड़ी देर बाद इस आदमी का सन और उसके daughter-in-law आ जाते है वो चेक करता है कि उसके फादर का है वो उसके फादर उसे कही भी नहीं मिलते वो इन दोनों को फिर घर में रुखने के लिए बोलता है और पुलिस को call कर देता है पुलिस फिर हमें K. और क्रिम को investigate करते हुए दिखती है के का camera उनके पास होता है वो figure out गरता है कि बहुत सारे घरों में रहा है क्रिम मिसिंग है ऐसा उसके husband ने report किया होता है यह पुलिस फिर उसके husband को call कर देते है यह police officer जब K. को धमगाता है तब K. उस old man की location दे देता है actual में K. ने इस old man को एक proper burial दिया होता है उसके घर के पास ही एक पेड़ की नीचे उसे गार देता है तो यह चेक करने के लिए जो आदमी जाता है वो officer के पास आकर उसे कहता है इसे बहुत ही अच्छी तरह के इससे गारा गया था उस old man का इसने इतना खायल किया था कि यह उसका actual mission हो क्रीम का पती उसे अपने घर लेकर आता है उसे कहता है कि मैं बहुत ही sorry हूँ तुम जब चली गई थी तो मुझे सोचने में वक्त मिला था मैं अब बदल चुका हो तुम जब गई थी तुमारे parents को मैं मैंने बहुत सारे पैसे बेचे है वो से अश्वर करता है कि मैं आपसे अच्छे से रहूँगा मैं तुमें कभी भी हट नहीं करूँगा क्रीम अभी भी उसे response नहीं दे दि क्रीम का पदी अब चीर जाता है और डिरिक्ट्व को कॉल करता है इस डिरिक्ट्व को वो पैसे दे देता है और के को एक सुमकसान जगा वो लेकर आते है के ने क्रीम के पदी को गोल्फ बॉल से मारा था अब यही उसका पदी के के साथ कर रहा है थोड़ी देर बाद के को बजाने के लिए पुलिस आफिसर आ जाते है तो के उस पुलिस आफिसर पर ही जपक जाता है अब हमें के डारेक्ली प्रिजन में दिखाय गया है उसके जो इन्मेंट्स होते हैं उनके सामने वो इमेजनली गोल्फ खेल रहा है इससा प्रिटेंड करता है इसमें से एक इन्मेंट उसका इमेजनली गोल्फ टॉल है यह चीन लेता है इसी वज़े से इन दोनों में फाइट हो जाती है और सुलीटरी में केको रख दिया जाता है जब केको चेक करने के लिए वहाँ गार्ड आता है तो केच छुप जाता है उसे वो प्रिटेंड कर रहा होता है कि वो वहाँ एक्जिस्ट नहीं करता गार्ड को अंदर आना पढ़ता है उस पर चीड गया होता है तो उसे बहुत मारता है आत्मी करीम का हस्बन उसके पास आजाता है वो कहता है कि मैं सोच रहा था उसे पूछता है कि मैंने क्या गलत किया है करीम कुछ भी बोलने रही होती है वो केके साथ रहे रही थी उस पर भी वो नाराज होता है उसे फिर वो slap कर देता है क्रीम भी इस पर रुखती नहीं और वो उसको भी मारती है क्रीम के care करने वाला कोई नहीं था यहने उसकी care किये थी और अब उसे फिर से अच्छा लगनी लगा है वो अब उस पर अत्यचार नहीं होने दे रही वो उसे मार दी है के फिर से उसने जो गार्ड को जलावा दिया था वही देता है गार्ड अंदर आता है और उसे बहुत मारता है नेक्स डिंग क्रीम घर पर होती है तो उसे जो भी कपड़े अच्छे लगते है वो पहनती है बाहर जाती है और पहले जो एक घर में वो गई थी उस घर में वो पहुच जाती है वो आ इस घर में जो रहता है वो एक आदमी वहा है वो अंदर आती है उसे कुछ भी नहीं बोलती वो कहता है कि क्या तो मैं हेल्प कर सकता हो पर वो डारेक्ली उसके घर में चली जाती है उसके बेड़ पर सो जाती है इस आदमी की थोड़ी दिर बाद वाइफ आती है उसे पुछते है कि ये कौन है ये आदमी कहता है कि मुझे नहीं पता उसे जाकर उठाने वाली होती है पर ये आदमी कहता है कि थोड़ी दिर इसे सोने दो क्रीम जब अपनी नीन से जाकती है तो वो डारेक्टी चलने लग जाती है फिर से अपने घर आ जाती है क्रीम जो के के साथ महसूस कर रही थी उसे फिर से एक बार महसूस करना था क्रीम का पदी घर पर होता है उसे पूछता है कि तुम कहा गई थी मैं तुम्हें कही भी जाने के लिए मना किया था क्रीम उसे कुछ भी नहीं बोलती कि फिर से अपनी सेल में छुप जाता है इस बार कार्ड जब उसे देखने के लिए आता है तो कार्ड के पीछे हो छिप जाता है कार्ड फिर उसकी शैडो देख लेता है वो उसे बहुत ही मारता है कार्डों से कहता है कि तुमारे shadow को तुम नहीं control कर सकते इस cell में कि हमें meditate करता हो दिखता है वो एक fist बनाता है और अब इस fist को open करता है और fist open करने के बाद हमें इसमें एक आग दिखती है ये represent करता है कि कि जिस तरह से रह रहा था इसमें वो confined था पर अब उसे सब कुछ दिख रहा है उसे सब कुछ knowledge आ चुका है क्रीम खीडकी से बाहर देख रहे होती है तो उसका पदी उसके पास आता है उसे कहता है कि तुम उसके लिए wait कर रही हो कब prison से बाहर निकलेगा उसकी तुम रहा देख रही हो अब क्रीम का पदी उसे कहता है कि हम move out कर लेंगे वो घर sale करने वाले agent को call करता है वो क्रीम उससे उसका mobile चीन लेती है के को चेक करने के लिए इस बार जब guard आता है तो उसे कही भी देख नहीं पाता कि अब इस jail से escape कर चुका है जो police officer के को investigate कर रहा था उसके पास हो आता है और उसे बहुत मारता है के कहा है इसे वो figure out नहीं कर पाता और मार खाता है के हमें भी इस scene में कही भी नहीं दीखता इसका मदलब है के अब invisible चुका है इसका मदलब क्या है यह मैं आपको movie के end में बताऊंगा हमें boxer का घर फिर दिखाये गया है boxer और उसकी जो wife होती है इन दोनों में जगड़ा चल रहा होता है boxer की wife को लग रहा होता है यह boxer का affair हो रहा है या फिर उसे कोई घर पर है ऐसा मैसूस होता है वो पूरे घर में चानत है और वहाँ कोई भी नहीं होता इस boxer ने अपना poster घर में लगा आता है जब वो इस poster को देखता है तो उसकी आख वहाँ से missing होती है इसका मतलब है कि किसी लोग को भी अपने आपको देखने नहीं दे रहा अकर लोग उसे देखेंगे नहीं तो उसे हट भी नहीं कर पाएंगे जिस घर में किरिम आकर सोकर चली गई थी उसी घर में के भी आया था यहाँ जो और एद रहे थी उसे लगता है कि यहाँ कोई है पर वो इससे explain नहीं कर पाती किरिम जिस कुशन पर सोई थी उसी कुशन पर सोकर वो चला जाता है इसके बाद हमें दिखता है वो जब घर पर आती है तो वे दोनों intimate होने की कोशिश करते है तब है उन्हें लगता है कि इस घर में के है हम देखते हैं कि क्रीम की जो फोटो थी वो सही से लग चुकी थी पर अब फिर से कि उसे अलग-अलग जगा पर लगा देता है क्रीम जैसा उसके फोटो का चाहती है उसी तरह से अड़िस कर देता है फोटोग्राफर और उसकी girlfriend जब देखती है तो वहाँ से फोटो missing होती है यह दोनों फिर बहुत ही डर जाते है क्रीम के पदी को कॉल आ जाता है और उसे पता चल जाता है कि ये अब जेल से फरार हो चुके आए जब रात होती है तो क्रीम के पदी को भी लगता है कि उसके घर में कोई है वो भी अपनी गोल्ड बैट लेता है और हवा में मारने लग जाता है उसे वो कही भी नहीं मिलता वो जब बेड में सोने के लिए आता है तो वो क्रीम से कहता है कि वो अब यहाँ आ सकता है जब मिडनाइट होती है तब क्रीम उठती है और घहन में केक को ढूड़ने लग जाती है वो जब एक मिरर के पास आती है तो वो उसे वहाँ के दिखता है उसका हस्बन भी उसके पास आ जाता है पर उसे केक कही भी नहीं दिखता क्रीम को बता है कि केक को अब कोई भी देख नहीं पा रहा तो अपनी बदी को फिर से I love you कह देती है उसका बदी खुश हो जाता है और उसे हग करता है उसके पती ने जब उसे हग क्या होता है तो पीछे से के और क्रीम दोनों किस कर रहे हैं ऐसा हमें दिखता है इस फ्रेम का मतलब है कि इसी घर में अब ये तीनों रहने वाले हैं के को कोई देख नहीं पा रहा तो यहां आसानी से वो रह सकते हैं अगले दिन क्रीम बहुत सारा breakfast बना थी है उसका पती बहुत ही खुश हो जाता है वो जादा ही मुस्कर आ रही होती है उसका पती उसे कम मुस्कर आने के लिए और breakfast करने के लिए बोलता है उसका husband विर्खुश हो कर काम के लिए निकल जाता है के और क्रीम एक दूनों को किस करते हैं और इसके बाद एक ही वेट स्केल पर हमें दिखाये कए हैं जैसे हमने मुवी के फर्स में देखा था कि उसके घर में जो वेटिंग मशीन थी उसको वो रिपेर कर रहा था गेम के जो लाइफ का बैलनस है वो वो रिपेर करना चाता था पर इस बार वो ये कर चुका है मुवी कदम होती है और स्क्रीन पर एक मैसेज आता है इस मैसेज में कहा जाता है कि आप ड्रीम में रह रहे हो या रियालिटी में ये डिफ्रेंशेट कर पाना बहुत ही डिफिकल्ड है ये ये मुवी कदम हो जाती है पर के के साथ क्या हुआ था ये आपको आप मैं एक्स्प्रेंड करूँगा डायरेक्टर ने जिस तरह से ये स्टोरी बताई है इसके अलग-अलग इंटरपिटेशन आप कर सकते हो हमें के मेडिटेशन करता हो दिखा है और कैसे इन्वीजिबल होना है इसकी प्रैक्टिस को कर रहा होता है अगर हम देखे तो इसने ये आर्ट अब मास्टर कर लिया है वो गार्ट को जलावा देकर जेल से भी भाग जाता है और इन्वीजिबल पूरा हो जाता है इसका second explanation है कि जब के cards को जला दे रहा था हमेशा वो छिपता रहता था जब guard ने उसे बहुत मारा था वो सचमुच में वहां बर चुका था अब जिस guard ने उसे मारा था ये trouble में आ सकते है तो इसलिए इनने cover up story की थी उनने कहा था कि के jail से फरार हो चुका है हमें पता नहीं है ये बहुत ही hard है ना हम फिर इसका interpret कर सकते हैं हम life में जो भी सब चीज़े dream करती है वो कभी कभी reality में भी आ जाती है Einstein ने भी अपने quote में कहा था कि आप जिस तरह से इस world को देखते हो उसी तरह से world बन जाता है इसका मतलब एक cream ये सब imagine करी है उसे लग रहा है कि prison से वो escape हो उसके मन में वो fix कर ले थी है कि के हमेशा उसके साते रह रहा है और अपने life का balance को करना चाहती है इसलिए वो फिर से अपने पती के सांथ अमेंट जो होती है वो सही कर लेती है इसी तरह से अलग-अलग explanation के साथ ये movie हमें छोड़ कर चली जाती है बहुत ही अलग तरह की ये story थी है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like और comment जरूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर ना तरहता हूँ तो प्लीज इस channel के subscribe कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूर के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिया